यूपी के गाजीपुर जिले में प्रशासन ने रविवार को मुख्तार अंसारी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। जिला प्रशासन ने आईएस-191 गैंग के सरगना मुख्तार अंसारी की तीन करोड़ पचास लाख रुपए की बेनामी संपत्ति कुर्क कर ली है। महुआबाग स्थित Shubhra Complex सामने प्लाट मुख्तार अंसारी की मां राबिया खातून के नाम पर थी। प्रशासन की इस कार्रवाई से मुख्तार के समर्थकों एवं रिश्तेदारों में हड़कंप मचा हुआ है। महुआबाग स्थित मुख्तार अंसारी की पत्नी आफसा अंसारी के गजल होटल पर भी बीते साल ध्वस्तीकरण का कार्रवाई की गई थी। मुख्तार अंसारी के अब तक 60 करोड़ की संपत्ति कुर्क की जा चुकी है। महुआबाग में पूर्व विधायक मुख्तार अंसारी की मां रबिया खातून के नाम से मौजूद 811 वर्ग मीटर भूमि कुर्क करने के लिए दोपहर 12 बजे सीओ सिटी ओजस्वी चावला और सदर एसडीएम अनिरुद्ध प्रताप सिंह पहुंचे। सुरक्षा की दृष्टिकोण से नगर कोतवाल विमलेश कुमार मौर्य के नेतृत्व में पुलिस पहले ही मौके पर पहुंच गई थी। इसके बाद टीम ने मुनादी कराकर भूमि की कुर्क कर ली। बांदा जेल में बंद मऊ जिले के सदर से पूर्व बाहुबली विधायक मुख्तार अंसारी पर आर्थिक चोट की जा रही है। वाराणसी जोन के पुलिस लगातार मुख्तार अंसारी और करीबियों की संपत्ति की जांच कराकर जब्ती कार्रवाई कर रही है। गाजीपुर जिले में इससे पहले भी मुख्तार अंसारी और उसकी पत्नी समेत अन्य परिवार के नाम से दर्ज करोड़ों की संपत्ति कुर्क की जा चुकी है। माफियाओं के खिलाफ चलाए जा रहे प्रदेश सरकार के अभियान के तहत इस कार्रवाई से क्षेत्र में चर्चाओं का बाजार गर्म है। गाजीपुर के अलावा मऊ जिले में भी मुख्तार के आर्थिक साम्राज्य पर चोट दी गई है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए India News National.